फिर हम देखेंगे कि आज हम जीव विग्यान कक्षा 11 का तेमा की पाति हैं sú要wr scholar देखरेंगे जूए को परना है सजीव जगत यहांनी अध्याओ एक परना है उसको हम moderate का में इंडिकेट कर चुके हैं पर देखेंगे जिवеб cruise कि लक्षण में यारल pes पर आता है नाम नाम करन पर फिर किया है अगला है टेक्सं और भर्गी करण का आधार इतना सब हम देखेंगे आपको कश्याइब कि यह अध्याय एक में ठीक है अगर देखते इसमें संभा हो पाएगा तो टोटल हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे वाला देखते हैं तो सजीव के लिए आता है कि वैसा जीव जो जिसमें कुछ जीवित हो जो जीवित हो और यह जीवित होने के सांस इसका कुछ पीसिष लक्षन है सजीव और मांदा हो नेक्शों होता हो यह साव लक्षन हो गया तो आई हम देखते हैं कि सजीव जगद के लक्षन कौन-कौन से है वाला लक्षन आता है कि ब्रिधी यानि ग्रोथ कि दूसरा हम देखते हैं तो स्वसन कि यानि रेस्पाइरेशन अगला आता है प्रजनन याने रिप्रोड़क्शन अगला आता है ब्रेदी हो गया प्रजनन हो गया और आता है इसमें तीन देखे और आता है इसमें उस सर्जन आता है याने एक्सक्रेशन अगला आता है इसका अंग्रेजी होता है एस्टीमूली याने एक दो तीन चार और पांच एक और प्रोटोप्लाज्म को भी रखते हैं लेकिन ये पांच ऐसा लग्षन है जो सजीव को निर्जीव से अलग करता है जैसे अगर हम सजीव है यानि ब्रिध आकार में प्रिधि हो यानि साइज बढ़े या आएतन में यानि इसका भोलूhmen बढ़े तो स्वसन आप समझ रहे सांस लेने कि प्रकडिया प्रजनल समझ रहे सबस्क्राइव करते हैं एक और बात जाने वाली है कि इसमें कौन सा लक्षम सजीओ लक्षन कहलाता है। विस लक्षन की बात करें तो व मतलब यह होता है कि वैसा माएनि मायने में उनको से अलग करता हो अगर हम ब्रिधा के लिए का सकती है कि वruce फिल्लत तो आप नहीं कि संसात निर्जीवों में ब्रेदी होती है जैसे अब कैसे होती अगर कोई पहार है ठीक है अब पहार है तो इस पहार दूसरी जगह लेकर चली जाती तो यहां किसी ना किसी रूप में गड़े बढ़े जाते है इनके भी हम कह सकते हैं कि इसके आयतन में परीवर्तल हो गया इसवास Geyo का डेmernal नहीं है आधी inhalation यानि हम ऑक्सिजन को और करते हैं चुकि स्वसन के क्रिया में ही हमें ऑक्सिजन मिलता है तो यह प्रोसेस के वह और सजियों में होता है लेकिन कभी-कभी जब मानव कोमा में चला गया हो उस सवसन की प्रक्षिया स्वता नहीं कर पाता है उसे दिया जाता है वाएर से अगला आता है तो क्या हम प्रजनन के लिए कर सकते हैं जीवों में नहीं होता है तो आए देखते हैं कि क्या है प्रजनन वैसा प्रक्रिया है जिसमें कोई भी जिवधारी अपने जैसा संतान उत्पन करते हैं तो इस प्रजनन करते हैं अब बात आता है कि प्रजनन में भी कुछ जिवधारी है जो बच्चे उत्पन नहीं कर सकते जैसे खंचड है यानि मियूल जिसको करते हैं यह घुड़ा का एक प्रजाती है जो संतान उत्पन करने के चमता नहीं रखता है और यह संतान उत्पन नहीं करता है और अगला एक्जाम्पल देख सकते हैं इसमें जैसे अनुर्वर मानौ यानि इसको हम अंग्रेजी में इन्फर्टाइल यानि वैसा मनुसियर यानि इसमें बात करते हैं मील और फिमल की बात करते हैं तो महल में जो टेश्टीस पाण जाता या तो अपना नहीं काम बढ़ने का प्रोसेस जो है वो नहीं हो रहा हो इंका करें और घृजाitez हो अगर समय से नहीं हो रहा तो यह नहीं होती है और यह नहीं यानि यह पिता भी नहीं बन सकते हैं तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि मानोव जाती में भी वैसे हैं जो बच्चे उत्पन नहीं कर सकते हैं इसको हम कह सकते हैं कि यह सजीव होते वे भी अपने जैसे संतान उत्पन करने के छमता नहीं रखते हैं इसलिए हम प्रजनन को लक्षन नहीं है चोंकि यह लक्षन तो इनकर इनकर तो इसलिए और नहीं करें कि उदीपन क्या है। यह स्टीमोली की बात करें। च्षि-टीमूली जो है यानि च्प पैदा करता है समेदना देता है हमें समुएदना की बात करें तो पहला आता है आंक है फिर नाख है फिर कान है चौथा आता है जीवा है और पांचवा आता है पचा है यह पांच सिंसरी और नहीं है जो हमें पहुंचाते हैं यह अगर आंक से अगर वैसा चीज है जिसके देखने से आपको पानी आ चाहरा है या बैसा कुछ भना सुरू होता है कि हम आज से देखें तो मुझे आज्न बांता है तो आप बेना देखें तो अच्छा के मात्यम से उसको महासूस कर हो सकते हैं तो यह आप में क्या हुआ उधीपन का काम किया यानि समवेदना पहुंच आया इस तरह से हम देखें यह उधीपन जो है यह जीवों का वैसेश्च लख्षन है ठीक है उसके बाद आते हैं हम जीवों में विविद्था तो इस पॉइंट को हम दिखते हैं कि जीवों में विविद्था क्या है तो प्रित्वी पर पाए जाने वाले प्रित्वी पर पाए जाने वाले जितने जीव हैं उनकी संग्या 1.7 से लेकर 1.78 billion तक है अब इतने सारे जीवों के बारे में ज्यान इकठा करना या सब के बारे में जानकारी हासल करना बहुत ही कटिन बात है अब इन जीवों में कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में विभिंता पाई जाते यानि एक दूसरे स यह अलग होते हैं इनके रहने से लेकर इनके सरीर के आकार से लेकर यानि हर मामले में यह एक दूसरे से अलग होते हैं तो यह हम समझे के जीवों में विविदता यानि उसमें अलग अलग प्रकार का होना ही क्या कहलाता है अब बात आया कि वर्गी करन क्या है यानि इसका ऐसा पधती है जिसमें जीवों को उनके समानता के अधार पर अलग-अलग बर्गों में किया जाता है आप यहां आगे देखेगा तो वर्गी की भी आपको देखने के लिए मिलेगा वर्गी की और वर्गी करण कि दो वार्ड हैं और दुनों एक दूसरे के पूरत हैं एक दूसरे के पूरलती करता है जैसे ये वर्गीकी का मतलब होता है systematics और वर्गीकरन का मतलब होता है classification यानी समानता के अधार पर इन जिवों अलग-अलग ग्रूपे में बाढ़ता है अलगी करण करता और सिस्टमेटिक बात यह हुता है कि उनको एक सिस्टम के अधार पर अगर बाढ़ा जाता है एक तो से हम सिस्टमेटिक कहेंगे बरगी की कहेंगे अब आता करन के बारे में बताया था इन्होंने ही बताया था आगे पढ़ेंगे द्विनाम नाम करन पदती और एक अगला आख की बस्तु करें के हम यहां है को यहां को जाकर पढ़ रहा है को कई जाकर पढ़ तो इसमें होता यह है कि एक ऐसा नामकरन रखा जाएब यह कि पूरे बिस्स में उसको एक ही नाम से जाना जाए जिसे कहा जाता है बनस्पती नेम इंसकर कहा जाता है तो अब यह बात आता है कि यह किस अधार पर रखा जाता है इसमें हम टेक्शन में आपको बताएंगे इसमें आता है इसमें लिखा गया सब अहला करने सन आता है कि इसमें लिखा गया या अब कह सकते हैं कि लिया गया सब्द लैटिन भासा में होना चाहिए लैटिन भासा में होना चाहिए पहला बात है दूसरा बात है कि इसमें दो सब्द होते हैं लिख सकते हैं दूसरा पॉइंट कि इसमें यानि द्युनाम नाम करन पद्धिती में दू सब्द होने चाहिए होना चाहिए अब पहला जो आता है उसको हम वन्स कहते हैं और दूसरा जो आता है उसको जाती कहते हैं तीसरा पॉइंट इसमें आता है कि वन्स का वन्स का पहला लेटर या पहला अक्षर क्यापिटल लेटर में लिखा जाता है लिखा जाता है जबकि जाती का मेटा देना है इसको फिर उपर से लिखते हैं कि जबकि जाती का जाती को स्मॉल लेटर में लिखा जाता है अब इसमें बात यह आता है दो पॉइंट और है जो मुख रूप से आपको जानने चाहिए पहला इसमें और आता है यदि यदि हम बैज्ञानिक नाम को खास्त लिखित करते हैं खास्त लिखित मतलब हाथ से अगर लिखते हैं तो इसके नीचे यानि इसके नाम के नीचे इसके नीचे अंडरलाइन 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 देते हैं अगर यही छपाई की भासा है अगर छपाई की भासा है या कंप्यूटर के द्वरा हम लिख रहे हैं तो यह इटाइलिक में लिखा जाता है यानि सिर्षा लिखा जाता है यह आप पर है कि द्यूनाम नाम करण पज़ती क्या होता है तो इसमें हम यह देखें कि इसमें दो सब्दाते हैं तो वह उसके नीचे अंडरलाइन किया हुआ होना जब कि अगर छपाई की भासा हो तो उसके नीचे उसे इटालिक में या तिर्षा लिखा हुआ होना जब आता है तुरी नाम नाम करण पज़ती क्यों होते हैं वह सब्दाते हैं एक अंतिम इसमें किवल तुरी नाम पज़ती के लिए जूट जाता है कि वैज्यानिक अगर चाहे तो अपनी स्विक्षा से डीचे या अंतिमें अपना एक छुटा सा hai नाम नाम दे सकता डाट से यह हुआ कि दो नाम नाम करन से देखें और एक तीसरा नाम जो दे रहा है वह बैग्वाइगानिक अपने तरफ से अब्सक्ता किए यहां तिरे नाम पज़ती खत्म किक वार्गी की किbecue के अधार आई भी हम पहले लिखेते हैं यानि इसका मतलब होता है इंटरनेशनल कोड़ वोटानिकल नुमेंक्लेचर और दूसरा आता है आई सी जेड़न है यानि इंटरनेशनल कोड़ जुलोजिकल नुमेंक्लेचर यानि यह दो पदती है टेक्सान की जो एक परिमाप के तहत एक पैमाने के तहत जीवों को बर्गिकरन करते हैं और उनको अलाग अलाग करके नाम लिखते हैं अगला आता है यह आप समझ रहे थे परिकरन का ठैक्सान की बात करें तो वह तर इसमें ऐता और वाली बात आती है कि इसकर सब्सक्राइब टैक अरनि चान्य कैसे हैं कि तो सबसे पहले जो राम आता है वो आता है kingdom उसके बाद आता है संग उसके बाद आता है गन उसके बाद आता है पाइलम के बाद आ जाता है यानि इसको हम लिखते है kingdom इसके बाद आ जाता है class यानि वर्ग हो जाता है उसके बाद आ जाता है order यानि गन कर सकते है इसको order और उसके बाद आ जाता है cool यानि फैमिली और उसके बाद होता है इस तरह से हम देखते हैं कि सबसे पहले होता है फिर उसके बाद जेनस होता है फैमिली होता है गन होता है अब यहां सबसी इंपॉर्डेट है जो आपके पुछा जाता है कि इसमें फाइलम और एक होता है डिविजन तो डिविजन जो होता है यह पौधों के लिए उप्यूग होता है प्लांड के लिए जबकि फाइलम जो होता है वो एनिमल के लिए उप्यूग किया जाता है तो यहां हम देख सकते हैं सबसी छोती एक आई जो है जाती है यानि एक समान जाती मिलकर बंस का निर फिर आगे हम पढ़ेंगे किंडम के बारे में अब इतना ही फिर इसका जो भी छुटा वोला वीडियो होगा फिर या जो भी लेक्चर होगा हम नेक्स वाले वीडियो में दे देंगे